अरविंद केजरीवाल जी कोमा में जा सकते हैं। अरविंद केजरीवाल के स्वास्थ्य को, उनके शरीर को परमानेंटली डैमेज करने के लिए अब उनके शरीर को परमानेंटली खराब करने की कोशिश कर रही है। उस अरविंद केजरीवाल की जान को भारतीय जनता पार्टी ने खतरे में डाल दिया है। उसकी जनता से नहीं डरते हो, कम से कम भगवान से तो डरो। भारतीय जनता पार्टी ने एक झूठे मुकदमे में अरविंद केजरीवाल जी को गिरफ्तार कर लिया। पहले अपनी राजनीतिक हथियार इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट ईडी से उनको गिरफ्तार करवाया। जब उनको समझ में आ गया कि उस मुकदमे में वो जेल से बाहर निकलने वाले हैं, ट्रायल कोर्ट से जमानत मिल गई, सुप्रीम कोर्ट से भी जमानत मिलने वाली है, तो अपने दूसरे राजनीतिक हथियार सीबीआई से उनको गिरफ्तार करवा लिया। इसलिए कि जब ईडी से जमानत मिल जाए, जो कि कुछ दिन पहले सुप्रीम कोर्ट से मिल गई, फिर भी अरविंद केजरीवाल जी जेल से बाहर ना आ पाए। और जेल में भारतीय जनता पार्टी क्या करने की कोशिश कर रही है? भारतीय जनता पार्टी अरविंद केजरीवाल के स्वास्थ्य को, उनके शरीर को परमानेंटली डैमेज करने के लिए, अब उनके शरीर को परमानेंटली खराब करने की कोशिश कर रही है। अरविंद केजरीवाल जी 30 साल से डायबिटीज के मरीज हैं। कोई भी डॉक्टर आपको बताएगा कि डायबिटीज की बीमारी में या तो आपका शुगर लेवल बहुत ऊपर चला जाता है या बहुत नीचे आ जाता है। शुगर लेवल ऊपर जाने से इंसान धीरे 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 जाके उसको सीरियस बीमारी होती है। लेकिन जब एक डायबिटीज के पेशेंट का शुगर लेवल एकदम से नीचे गिर जाता है तो वो तुरंत जानलेवा हो सकता है, उसमें आपको कोई समय नहीं मिलता। 20 से 30 मिनट के अंदर वो व्यक्ति कोमा में जा सकता है, उसको ब्रेन स्ट्रोक हो सकता है, उसको ब्रेन हैमरेज हो सकता है, उसकी मौत हो सकती है। मात्र 20 से 30 मिनट का समय मिलता है अगर किसी व्यक्ति का शुगर लेवल खतरनाक लेवल्स पर पहुंच जाए और इतना गिर जाए कि उस व्यक्ति का शरीर काम करना बंद कर दे, शुगर अगर ब्रेन तक ना पहुंचे तो ब्रेन डैमेज परमानेंट हो जाए। अरविंद केजरीवाल जी का शुगर लेवल इस खतरनाक स्तर पर 5 बारी गया है। उनका शुगर लेवल 50 तक पहुंच गया। वो इतना सीरियस है कि 50 के शुगर लेवल पर मरीज को अस्पताल में भर्ती करा देते हैं। क्यों कराते हैं? क्योंकि 50 के शुगर लेवल पर 20 से 30 मिनट में इंसान की जान भी जा सकती है। आज अरविंद केजरीवाल जी जो दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं, आज अरविंद केजरीवाल जी जो दिल्ली के लोगों के भाई हैं, उनके बेटे हैं, आज अरविंद केजरीवाल जी जिनको पूरा देश एक राजनीतिक नायक के रूप में देखता है, आज उस अरविंद केजरीवाल की जान को भारतीय जनता पार्टी ने खतरे में डाल दिया है। सबको पता है अरविंद केजरीवाल डायबिटीज के मरीज हैं, सबको पता है कि लो शुगर लेवल होने से अरविंद केजरीवाल की जान को खतरा हो सकता है।
और भारतीय जनता पार्टी इस स्तर तक गिर सकती है कि आज उन्होंने सुबह सुबह तिहाड़ जेल के माध्यम से, तिहाड़ जेल प्रशासन के माध्यम से कुछ डॉक्यूमेंट्स मीडिया को पहुंचाए दिखाने के लिए कि अरविंद केजरीवाल के स्वास्थ्य में कोई समस्या नहीं है। लेकिन भारतीय जनता पार्टी को यह पता होना चाहिए कि अंत में चाहे वो जितना भी झूठ बोले, जीत हमेशा सच्चाई की ही होगी। और जो डॉक्यूमेंट्स भारतीय जनता पार्टी ने रिलीज किए, उन्हीं में तिहाड़ जेल के मेडिकल ऑफिसर की रिपोर्ट है। ये रिपोर्ट जो साफ साफ दिखा देती है कि अरविंद केजरीवाल जी के स्वास्थ्य के साथ क्या खिलवाड़ हो रहा है। तिहाड़ जेल के सीनियर मेडिकल ऑफिसर के द्वारा साइंड ये रिपोर्ट खुद ये बता रही है कि अरविंद केजरीवाल जी को डायबिटीज है, वो उनको लगातार उनका वजन कम हो रहा है, उनको लगातार बॉडी एक और वीकनेस हो रहा है और उनको लगातार शुगर लेवल गिरने की समस्या आ रही है। ये आम आदमी पार्टी नहीं कह रही है, ये हम नहीं कह रहे हैं, ये तिहाड़ जेल के सरकारी डॉक्टर कह रहे हैं। अगर इसी तरह अरविंद केजरीवाल जी का शुगर लेवल लगातार गिरता रहा, खतरनाक लेवल्स तक पहुंचता रहा और खास करके रात के समय में अगर शुगर लेवल गिरता रहा तो अरविंद केजरीवाल जी कोमा में जा सकते हैं। अरविंद केजरीवाल जी को ब्रेन स्ट्रोक हो सकता है। अरविंद केजरीवाल जी के ब्रेन को परमानेंट डैमेज हो सकता है और ये तिहाड़ जेल की रिपोर्ट दिखा रही है। मैं भारतीय जनता पार्टी से ये कहना चाहूंगी कि अरविंद केजरीवाल जी के स्वास्थ्य के साथ खिलवाड़ बंद करो, अरविंद केजरीवाल के स्वास्थ्य पर राजनीति करना बंद करो। अगर देश की जनता से नहीं डरते हो, कम से कम भगवान से तो डरो और किसी के स्वास्थ्य और किसी की जिंदगी के साथ खिलवाड़ मत करो।